Hi guys, welcome to my channel I Umesh. I hope you will be fine. तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं synthesis ना, क्या पढ़ रहे हो? Synthesis. इसकी इसमें हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Formation of complex sentence. क्या पढ़ा जा रहा है? Formation of complex sentence means एक complex sentence बनाना, ठीक ना। क्या होता है जानते ही हो, बताया ही गया है पीछे पीछे हम बता चुके हैं synthesis में। मीन्स synthesis में तीन चीजें पूछी जाती है ना, दो सेंटेंस दिए जाते हैं, दो से अधिक, उसको कह देंगे या तो एक चेंज इनटू सिंपल sentence कह देंगे, या तो चेंज इनटू कॉम्प्लेक्स या चेंज इनटू कंपाउंड, तीन होता है, ठीक ना। तो हम लोग सिंपल sentence आपको बता चुके हैं, ठीक ना। आठ रूल जिसमें है, आठों रूल रूल बाय रूल बताया गया है, पिछली क्लास जाकर देख लीजिए, ठीक ना। और compound sentence के भी दो रूल हैं, कोऑर्डिनेटिंग conjunction से और इलेक्ट दूसरा पहला कोऑर्डिनेटिंग conjunction और दूसरा इलेटिव conjunction, ठीक ना। तो उसमें जाके आप लोग देख लीजिएगा, दूसरा दोनों टाइप बताया गया है, ठीक। और अब हम लोग पढ़ रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ complex sentence. क्या पढ़ा जा रहा है? Complex sentence. अब complex sentence में भी तीन टाइप बनाते हैं, बताए हैं पिछले वीडियो में, ठीक ना। नाउन क्लाज तीन टाइप से जोड़ते हैं, पहला नाउन क्लाज से, ठीक ना, और दूसरा एडजेक्टिव क्लाज, एडजेक्टिव, ठीक ना, दूसरा एडजेक्टिव क्लाज, एडजेक्टिव क्लाज और तीसरा एडवर्ब क्लाज, तीसरा क्या? एडवर्ब क्लाज, एडवर्ब क्लाज। इन तीन तरह से, तीन टाइप से हम लोग क्या बनाते हैं? Complex sentence. या तो नाउन क्लास से बनाया जाएगा, ठीक ना, या तो एडजेक्टिव क्लास से बनाया जाता है, या तो एडवर्ब क्लास से, ठीक। तो नाउन क्लास मतलब कब लगेगा वो तो हिंदी, जैसे ही हिंदी में अर्थ निकालोगे खुद ही पता चल जाएगा कि नाउन क्लास लगेगा कि एडजेक्टिव क्लास की एडवर्ब क्लास। और नाउन क्लास में क्या क्या, जैसे ही लगे कि नाउन क्लास, नाउन क्लास में कोई ना कोई डब्ल्यू एच वर्ड आ जाएगा, हु, what, when, where. पिछली क्लास में बताएं, आप लोग जाकर जरूर देख लें और वीडियो को भी लाइक और सब्सक्राइब करते रहें। तो नाउन क्लास हम लोग पढ़ चुके थे पिछली क्लास में, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। अब हम लोग को पढ़ना है एडजेक्टिव क्लास। सेकेंड वाला क्या पढ़ेंगे हम लोग? एडजेक्टिव क्लास का प्रयोग करके, ठीक। एडजेक्टिव क्लाज का प्रयोग करके, का प्रयोग करके, एडजेक्टिव क्लाज का प्रयोग करके बहुत मजा आने वाला है। आप लोग ध्यान से देखिए, एक मिनट में आप लोग इसका आंसर बता देने वाले हो। कोई भी एडजेक्टिव क्लास आने आ जाएगा तब, ठीक ना। Complex sentence जो बहुत हुआ समझते हो, कुछ भी नहीं है, केवल ध्यान से समझना है। जैसे बताएं पिछले क्लास में नाउन क्लास का यूज केवल सिंपल सा अर्थ निकाल लेना, उसके बाद उसे लगा देना, जैसे बताया गया है, ठीक ना। आप लोग उसको जाकर जरूर देख लीजिए पिछली क्लास। अब हम क्या पढ़ाने वाले हैं? एडजेक्टिव क्लास। क्या बताने वाले हैं आपको? एडजेक्टिव क्लास। तो एडजेक्टिव क्लास का यूज कब होगा और कैसे करेंगे ये देखते हैं। मीन्स एडजेक्टिव क्लास बनाओगे कैसे, ठीक ना। कोई भी सेंटेंस दिया है तो उसमें कोई ना कोई नाउन आएगी, जैसे दो सेंटेंस, अभी एग्जांपल समझाते हैं, थोड़ा लिख लो। एडजेक्टिव क्लास में यूज क्या क्या करोगे, कोई ना कोई, जैसे कह दिए विच लगा दोगे, ठीक ना, या हु लगा दोगे, या वेयर लगा दोगे, या वाई लगा दोगे, व्हेन लगा दोगे, ठीक ना, और which, who, where, when, why या हाउ, मतलब ई टी सी, ये सारे शब्दों से हम लोग क्या बना सकते हैं, एक एडजेक्टिव क्लॉज, ठीक ना। इन सारी चीजों से हम क्या बना सकते हैं, एडजेक्टिव क्लॉज बना सकते हैं, ठीक। तो ध्यान समझना, एग्जाम्पल समझना आप लोग के बिल्कुल समझ में आने वाला है। जैसे एक एग्जाम्पल ले लिए, जैसे कह दिए I saw a dog it was laying on the road, क्या दे दिए, आई सा आ डॉग, फिर कह दिए it was laying on the road, on the road, ऐसे दे दिए, ठीक ना। एग्जाम्पल समझना, दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, समझाते हैं इकट्ठा, ठीक ना। जैसे कह दिए I gave him a camera, the camera was very cheap, जैसे कह दिए he gave me a gift, उसने मुझे गिफ्ट दिया, the gift was very cheap, ठीक ना, बहुत सस्ती थी, ठीक ना। और तीसरा ले लिए, please call the boy you gave him the money, या ऐसे दे दिए the man was cat catch caught, the man was catch he stole my watch, the man was catch catch he stole stole my watch, ठीक ना। इस टाइप से ले सकते हैं। एक आध एग्जांपल और ले लेते हैं। जैसे कह दिए please call the boy you gave him the money, please please call the boy, please call the boy, कृपया उस लड़के को बुलाओ। You gave him the money, you gave him the money, ऐसे दे दिए, मतलब इस टाइप का एग्जांपल दिए, ठीक ना। ऐसे दे दिया जाएगा और सामने केवल इतना बताया जाएगा, कोई ये नहीं कह रहे कहेंगे कि नाउन क्लास से जोड़ो कि एडजेक्टिव क्लास से जोड़ो कि एडवर्ब क्लास से जोड़ो, कुछ बताते नहीं। केवल एग्जाम में एक सेंटेंस देते हैं, एक या दो सेंटेंस दे देंगे, सामने कह देंगे change into simple sentence, change into compound sentence और चेंज इनटू complex sentence, इसमें से कोई एक दे देंगे, ठीक ना, कोई एक बता देंगे। तो आपको क्या करना है, केवल उसमें ये चीज देख के पहचानना पड़ेगा कि कैसे कैसे यूज किसका करोगे, नाउन क्लास का यूज करोगे कि एडजेक्टिव क्लास का यूज करोगे कि एडवर्ब क्लास का यूज, ठीक ना। तो नाउन क्लास वाला तो पिछली वीडियो में बताए हैं, आप लोग जाकर देख लीजिए, बहुत अच्छे समझ में आने वाला है, ठीक ना। और इसको देखो एडजेक्टिव क्लास, ठीक ना। दूसरा हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एडजेक्टिव क्लास का यूज करके एक complex sentence बना रहे हैं, synthesis जो पढ़ रहे हैं हम लोग ना।
तो कैसे जानोगे? जैसे यहाँ पे समझना, आई सा डॉग, मैंने एक कुत्ता देखा, ठीक ना, it was laying on the road, यह सड़क पर लेटा हुआ था, ठीक ना। तो ध्यान देना, आई सा डॉग, मैंने एक कुत्ता देखा, क्या देखा? कुत्ता ना। तो यहाँ पे समझना, किसी ना किसी क्लास मीन्स कोई चाहे पहले या दूसरे सेंटेंस में किसी में एक नाउन होगा, उसी की बात की जाएगी, जिसकी बात की जाएगी। जैसे देखो, मैंने एक कुत्ता देखा, क्या देखा? कुत्ता। मेन क्या है, किसको देखा? कुत्ते को ना। तो ये क्या हो गया, कोई नाउन है, ये क्या है, प्रोनाउन है। तो कहने का मतलब इधर कोई नाउन या प्रोनाउन एक में दिया रहेगा, दूसरे में उसके बारे में बात की जाएगी। जैसे बताएं, मैंने एक कुत्ता देखा, इट वाज, यह था, लेइंग, लेटा हुआ, कहाँ, ऑन द रोड, सड़क पर। मैंने एक कुत्ता देखा जो सड़क पर लेटा हुआ था। तो बताइए इसको एडजेक्टिव क्लॉज का यूज कैसे करोगे, या तो विच, व्हेन, वेयर यही सब लगा दोगे, ठीक ना। तो मेन क्या है समझना यहाँ पे, बताए ना, जब, अ, जैसे कह दिए किसी व्यक्ति की बात करें, कोई पर्सन होगा, कोई व्यक्ति होगा, ठीक ना। जब लगे कि किसी व्यक्ति की बात कर रहे हैं तो इसमें से क्या लगा दोगे, हु। केवल हु किसी व्यक्ति के लिए लगेगा। पर्सन की बात करेंगे तब केवल क्या लगेगा, हु। याद रखना, जब किसी थिंग, कोई चीज होगी, कोई थिंग, कोई वस्तु हो, ठीक ना, कोई वस्तु हो या कोई जानवर हो, एनिमल, ठीक ना, या कोई बर्ड, कोई पक्षी वगैरह हो, ये सब, तो सबके साथ क्या लगा दोगे, याद रखना व्हिच लग जाता है। क्या लग जाता है, व्हिच। किसी पर्सन की बात करते हैं, लगे कि किसी व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं तो हु लगा देना, और जब किसी कोई चीज हो, कोई जानवर हो या कोई पक्षी हो तो क्या लगा दोगे, व्हिच लगा दोगे, ठीक ना। यदि और जब कोई जगह की बात करें, प्लेस, याद रखना कोई प्लेस होगा तो क्या लगा दोगे, वेयर। क्या लगा देना है, वेयर, ठीक ना। और जब लगे कि किसी कारण बताया जाए, कोई रीजन है, ठीक ना, रीजन मीन्स कारण होता है, जानते हो, कारण बताया जाए तो वाई लगा दो। ये सारी चीजें याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इतना जानते हो तो समझ जो, समझ लो कि पूरा एडजेक्टिव क्लॉज का यूज आप लोग कर लोगे, ठीक ना। अब हम समझ गए ना, किसी व्यक्ति की बात करो तो हु लगा देते हैं, ठीक ना। अगर किसी वस्तु की बात करें या जानवर या पक्षी की बात करें तो क्या लगा देते हैं, विच लगा देते हैं। जब कोई प्लेस होगा तो वेयर लगा देंगे, और जब कोई कारण बताया जाए, लगे कि रीजन बताया जा रहा है सेंटेंस में, तो क्या लगा दोगे, वाई लगा दोगे। समझना आप तो आप लोग, ठीक ना। जैसे यहाँ पे देखें हम लोग, आई सा डॉग, मैंने कुत्ता देखा, क्या देखा, कुत्ता। अब उसमें से समझ जाओ क्या कोई जानवर है ना, it was laying on the road, यह सड़क पर लेटा हुआ था, तो कोई जानवर बताए क्या लगा देंगे, विच। एडजेक्टिव इसमें से क्या लगा दे रहे हैं, बन गया आई सा आ डॉग, मैंने एक कुत्ता देखा। विच, क्या विच मतलब जो कि, अब ये इट हट, हट जाएगा, क्या इट हट जाएगा। मैंने एक कुत्ता देखा जो क्या बताए वाज था, लेंग लेटा हुआ, पूरा का पूरा यही क्या इट हटा देना है, फुल स्टॉप की जगह विच लगा दो, चूंकि किसी जानवर की बात कर रहे हैं, क्या लगा दिए विच, तो क्या हो गया which was laying on the road. ये हमारा एक क्या बन गया, एक complex sentence बन चुका है, ठीक ना। बहुत सिंपल तरीका, ठीक ना। तो ऐसे समझना, अब यहाँ पे ही गेव मी अब आ गिफ्ट, ही वह गेव दिया, मी मुझे क्या दिया, आ गिफ्ट। हिंदी निकाल लिए, वह मुझे एक गिफ्ट दिया, उपहार दिया। अब उपहार कैसा था, the gift was very cheap, बहुत सस्ती थी। वो उपहार कैसा था, बहुत सस्ता था, ठीक ना। तो समझना क्या हो जाएगा, he gave me a gift, उसने मुझे एक गिफ्ट दिया, उपहार दिया। अब देखो गिफ्ट कोई वस्तु है, बताए ना, कोई वस्तु है ना, इसमें आ गया थिंग वस्तु, क्या लगा दोगे, विच। तो फुल स्टॉप की जगह क्या लगा दिए, विच, क्या लगा दिए, विच। अब आगे वही लिख दो, ये हट जाएगा अब चूंकि विच बता ही दिए, इसको हटा दोगे ना। He gave me a gift, उसने मुझे एक उपहार दिया, विच, अब ये हट, इसकी जरूरत ही नहीं है, वाज विच जो कि, अब इसके बारे में बता दिए, विच वाज वेरी चीप। समझ में आया होगा आप लोग को, उम्मीद है, ठीक ना। समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते रहें, दोस्तों के साथ शेयर करते रहें और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे हमारा मोटिवेशन भी बढ़ता है, ठीक ना। अब देखो जैसे the man was catch, he stole my watch, जैसे यहीं पे दे देते आई सा अ बर्ड, यहीं पे दे दिया क्या होता, आई सा अ बर्ड, मैंने एक पक्षी देखा। अब दूसरे में बता देते इट वाज ओन्ड, इट यह वाज था, ओन्ड मतलब घायल या घायल था। आई सा a bird it was owned, owned या घायल था, मैंने एक पक्षी देखा या घायल था, तो ऐसे बन जाता है आई सा अ बर्ड विच, पक्षी है, विच लगा देते विच वाज ओन्ड, जो घायल था, मैंने एक पक्षी देखा जो घायल था, इस टाइप का बन जाता। तो अब यहाँ पे समझो मैन की बात की, अब ऐसे समझ लो मैन की बात की ना, आदमी था, कैच पकड़ा गया, मीन्स वह आदमी पकड़ा गया, ही स्टोल माय वॉच, जो मेरी घड़ी चुराया था, ऐसे समझा, जो बताए ना, किसी पर्सन की बात करो, कोई व्यक्ति आएगा तो क्या लगा दोगे, हु। तो समझ में आ गया होगा ना, तो क्या बना दोगे, the man was catch, the man was catch. अब बताए कोई व्यक्ति है तो क्या लगा दोगे, विच, हु ना, तो क्या द मैन वाज कैच, आदमी पकड़ा गया, who stole, stole my watch, एकदम सिंपल सा, ठीक ना, बन गया एक complex sentence बनकर तैयार है आपके सामने, ठीक ना। नेक्स्ट एग्जांपल समझा देते हैं आप लोग को। जैसे कह दिए please call the boy, please कृपया कॉल बुलाओ, द बॉय लड़के को, कृपया लड़के को बुलाओ, उस लड़के को बुलाओ, you gave him the money, जिसे तुमने पैसे दिया, ठीक ना। तो क्या हो जाएगा, please, please call the boy, please call the boy, कृपया उस लड़के को बुलाओ। कोई व्यक्ति की बात की है हु, तो हुम यहाँ पे अर्थ निकल रहा है ना, जिसको, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, whom gave him the money, whom जिसको ना मैंने, तुमने पैसे दिया, ठीक ना। तो ये उम्मीद है आप लोग के समझ में आ रहा होगा, ठीक ना। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।